हेलो दोस्तों, crochet craft kiduniya में वेलकम। आज के इस वीडियो में हम crochet से एक बहुत ही प्यारा सा और क्यूट सा एक बो टाइप कैसे बनाएंगे वो देखेंगे। तो यहाँ मैंने थोड़े बनाए रख-, बना के रखा है। तो इसे आप हेयर बैंड में भी बना सकते हैं या रबर बैंड, हेयर टाई जो भी आपके पास है उसमें आप रख सकते हैं। चाहे तो आप इसे जो crochet का हेयर बैंड है उसमें भी बना के फिट कर सकते हैं। तो ऐसे नॉटेड हेयर बैंड जैसे आपको मिल जाएगा। बच्चों के लिए बहुत ही प्यारा और क्यूट सा एक आइटम है, बहुत जल्दी बन जाता है। रिटर्न गिफ्ट में भी आप दे सकते हैं। अम, अगर आप बच्चों के साथ फ़ोटो खींचना चाहते हैं फ़ोटो शूट्स में तो, तो हर कलर में आप इसे बना सकते हैं। जो भी आपके पास, अ, बच्चे कुछ जो यार्न्स हैं उसे आप बना सकते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने देखिए इस तरह का जो scrap yarns है इससे मैंने बनाया है। बहुत कम धागा लगेगा और नॉर्मल जो धागा है उसी से बनाया है। साथ ही में मैंने यहाँ 3.5 mm का crochet का हुक यूज़ किया है। आपके पास जो धागा है उस हिसाब से आप हुक ले लीजिए तो आपका बन जाएगा। ठीक है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करना। और अगर आपने इसे बनाया है तो हो सके तो मुझे फेसबुक या Instagram में अगर आप भी है तो वहाँ भी टैग कर देना। ठीक है, तो इसे स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले छोटा सा एक रिक्वेस्ट, अगर आप मेरे चैनल में पहली बार आए हैं या मेरे चैनल के वीडियोस देखते हैं और अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर भी कर दीजिए। अब हम इसे स्टार्ट कर लेंगे। तो इसे हम पहले एक स्लिप नॉट के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आप एक स्लिप नॉट पहले बना दीजिए और स्लिप नॉट बनाने के बाद आपको 33 चेन स्टिचेस लगाने हैं। ठीक है, तो हम 33 चेन स्टिच लगाएंगे। तो चेन स्टिच करने के लिए इस तरह से 1 2 3 4 5 इस तरह से मैं टोटल 33 चेन स्टिचेस बनाती हूँ और नेक्स्ट स्टेप कैसा है वो दिखाती हूँ। ठीक है, तो आप 33 चेन स्टिचेस लगा लीजिए पहले तो। तो यहाँ मैंने 33 चेन स्टिचेस बना दिए हैं। अब हम स्टार्ट करेंगे। तो स्टार्ट करने के लिए जो पहला जो स्टिच है उसको हम स्किप करेंगे और दूसरे स्टिच में स्लिप स्टिच बनाएंगे। तो पहला स्टिच को स्किप करके जो दूसरा स्टिच है उसमें एक स्लिप स्टिच लगा लेंगे इस तरह से। ठीक है, अब नेक्स्ट जो स्टिच आता है उसमें एक सिंगल crochet जाएगा। उसके बाद जो स्टिच आता है उसमें आप एक हाफ डबल crochet बना दीजिए। तो उसके लिए इस तरह से बनाना है एक हाफ डबल crochet. उसके बाद जो नेक्स्ट दो स्टिचेस आते हैं उसमें एक एक डबल crochet बनाना है। तो इस स्टिच में एक डबल crochet जाएगा, नेक्स्ट में भी एक डबल crochet बनाएंगे। ठीक है, तो यहाँ एक डबल crochet गया, उसके बाद जो स्टिच आता है उसमें आपको एक ट्रिपल crochet बनाना है। तो ट्रिपल crochet के लिए आपको दो बार इस तरह से लेना है और यहाँ एक ट्रिपल crochet बना लेंगे। तीन बार आपको निकालना होगा। तो यहाँ एक ट्रिपल crochet बन गया। उसके बाद जो नेक्स्ट दो स्टिचेस आता है उसमें एक एक डबल crochet बनाएंगे। तो जो नेक्स्ट स्टिच है उसमें आपको एक डबल crochet बनाना है और उसके बाद जो स्टिच आता है उसमें भी आपको एक डबल crochet बनाना है इस तरह से, ठीक है। उसके बाद एक हाफ डबल crochet जाएगा यहाँ और फिर एक सिंगल crochet. तो यहाँ हमने हाफ डबल crochet बनाया था, जो नेक्स्ट स्टिच है उसमें आपको एक सिंगल crochet बनाना है। तो देखिए ये इस तरह से बनेगा, इसी को हम रिपीट करेंगे, ठीक है। तो ये सिंगल crochet हो गया। अब क्या करना है, जो नेक्स्ट जो ट्वेल्व स्टिचेस है उसमें आपको एक slip stitches, slip stitches, sorry, slip stitch बनाना है। तो जो नेक्स्ट ट्वेल्व स्टिचेस है उसमें एक एक स्लिप स्टिच बना दीजिए। तो इस तरह से एक स्लिप स्टिच, नेक्स्ट स्टिच में आ जाइए, फिर से स्लिप स्टिच, इस तरह से आपको ट्वेल्व स्टिप स्लिप स्टिच बनाना है। तो मैं वो बना देती हूँ। ये तीन हो गया, आपको टोटल ट्वेल्व बनाना है। तो देखिए यहाँ मैंने ट्वेल्व स्लिप स्टिचेस भी बना दिए हैं। अब जैसे हमने यहाँ बनाया था उसी को हम यहाँ रिपीट करेंगे, ठीक है। तो ट्वेल्व स्लिप स्टिच बन गया। नेक्स्ट जो स्टिच आएगा उसमें आप एक सिंगल crochet बना दीजिए, उसके बाद एक हाफ डबल crochet, उसके बाद जो नेक्स्ट दो स्टिचेस आते हैं उसमें आपको डबल crochet बनाना है। तो ये एक डबल crochet यहाँ और नेक्स्ट स्टिच में भी आपको एक डबल crochet बनाना है इस तरह से, ठीक है। उसके बाद एक ट्रिपल crochet बनेगा, तो दो बार इस तरह से लेना है और ट्रिपल crochet बनाना है इस तरह से। चार लूप है तो यार्न ओवर करके पहले दो लूप में से यार्न ओवर करके नेक्स्ट के दो लूप में से यार्न ओवर करके लास्ट के दो लूप में से लेना है। तो ये एक ट्रिपल crochet बन गया। अब जो नेक्स्ट दो स्टिचेस है उसमें एक एक डबल crochet जाएगा, तो नेक्स्ट स्टिच में आ जाइए और एक डबल crochet, उसके बाद जो स्टिच आता है उसमें भी एक डबल crochet, ठीक है। उसके बाद आपको एक हाफ डबल crochet बनाना है और फिर एक सिंगल crochet.
ठीक है। अब लास्ट में एक स्टिच बच गया है, उसमें आप एक स्लिप स्टिच लगा दीजिए इस तरीके से। तो देखिए ये इस तरह से हमारा एक साइड बन गया है। अब हम इस साइड में इसको रिपीट कर लेंगे। तो हम क्या करेंगे, इसको इस तरह से थोड़ा मोड़ देंगे और जहां हमने स्लिप स्टिच किया था वहां एक और स्लिप स्टिच लगा देंगे। सेम स्टिच में स्लिप स्टिच लगा देंगे इस तरह से। तो लास्ट का जो स्टिच है उसमें दो स्लिप स्टिच जाएगा, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, ये जो ऑपोजिट साइड है उसमें हम वर्क करना स्टार्ट करेंगे और ये जो एंड है उसको आप इस तरह से पकड़ लीजिए और स्टिचेस को इसके ऊपर हम बनाते जाएंगे, ठीक है। तो आपको क्या होगा, लास्ट में फिर से इसको छुपाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो स्लिप स्टिच हो गया है। जो नेक्स्ट स्टिच आएगा वहाँ आपको एक सिंगल crochet बनाना है, सेम हम रिपीट करेंगे। उसके बाद जो स्टिच आएगा उसमें आपको एक हाफ डबल crochet बनाना है इस तरह से। नेक्स्ट दो स्टिचेस में एक एक डबल crochet जाएगा, तो नेक्स्ट स्टिच में एक डबल crochet बना दीजिए इस तरीके से। उसके बाद जो स्टिच आता है उसमें भी आपको एक डबल crochet बनाना है, तो इस स्टिच में भी एक डबल crochet बनाएंगे। तो देखिए ये जो यार्न है इसको हम इस तरह से पकड़ के बनाएंगे ताकि ये अंदर छिप जाए। अब हम एक ट्रिपल crochet बना लेंगे। सॉरी, देखिए यहाँ है स्टिच, तो वहाँ आपको एक ट्रिपल crochet बनाना है। तो एक ट्रिपल crochet बन गया। अब जो नेक्स्ट दो स्टिचेस है उसमें एक एक डबल crochet जाएगा, तो यहाँ जाइए और एक डबल crochet बना दीजिए। उसके बाद जो नेक्स्ट स्टिच है उसमें भी आपको एक डबल crochet बनाना है इस तरह से। उसके बाद एक हाफ डबल crochet बनाना है और फिर एक सिंगल crochet. तो इस तरह से आपका पैटर्न एक साइड का बन गया है। देखिए अब क्या करना है, जो नेक्स्ट जो ट्वेल्व स्टिचेस है उसमें आपको स्लिप स्टिच लगाना है। तो पहले स्टिच में आ जाइए, एक स्लिप स्टिच बनाएंगे, ये एक, नेक्स्ट में आ जाइए, यहाँ भी एक स्लिप स्टिच लगेगा, दो। इस तरह से मैं टोटल ट्वेल्व स्लिप स्टिचेस लगा लेती हूँ, ठीक है। तो यहाँ मैंने ट्वेल्व स्लिप स्टिच कर दिए हैं। अब हम इसका लास्ट जो पार्ट है उसको फिनिश कर लेंगे। तो ट्वेल्व स्लिप स्टिच बनाने के बाद जो नेक्स्ट स्टिच आता है उसमें आपको एक सिंगल crochet बनाना है। उसके बाद जो नेक्स्ट स्टिच आएगा उसमें आपको एक हाफ डबल crochet बनाना है। उसके बाद दो स्टिचेस में डबल crochet, तो ये एक डबल crochet, नेक्स्ट स्टिच में भी आपको एक डबल crochet बनाना है इस तरह से।
उसके बाद जो स्टिच आएगा उसमें आपको ट्रिपल crochet बनाना है। तो ट्रिपल crochet के लिए दो बार ऐसे लेना है और फिर दो दो करके तीन बार निकालना है। तो ये दूसरा, ये तीसरा, तो ये ट्रिपल crochet बन गया। अब जो नेक्स्ट दो स्टिचेस हैं उसमें आपको डबल क्रोशेज बनाना है। तो एक डबल crochet बन गया। जो नेक्स्ट स्टिच है उसमें भी आपको एक डबल crochet बनाना है। उसके बाद आपको एक हाफ डबल crochet बनाना है, सॉरी एक हाफ डबल crochet बनाना है। उसके बाद एक सिंगल crochet पड़ेगा यहाँ और एक स्लिप स्टिच। स्लिप स्टिच आप ये जो लास्ट का जो स्टिच है उसमें आप इस तरह से स्लिप स्टिच कर लीजिए और इसको ख़त्म कर लेंगे और इसको हम कट कर लेते हैं, ठीक है। तो ये हमारा तैयार हो गया है। अब ये जो एंड है इसको हम सी देंगे, ठीक है। तो मैं थोड़ा सी देती हूँ और फिर दिखाती हूँ इसे कैसे फिट करना है। तो यहाँ मैंने इसे पूरा सी दिया है और हमारे पास इस तरह का एक पीस है। अब जो भी आपके पास जो रबर बैंड है या हेयर बैंड है, जहाँ भी आपको इसे फिट करना है इस तरह से ले लीजिए और इसको हम बांध देंगे। निकल जाएगा, थोड़ा सा आपके लिए मुश्किल हो जाएगा निकालना, मगर ये निकल जाएगा। तो इसको मैं यहाँ इसके बीचों बीच लगा लेती हूँ और फिर इसको आप खींच लीजिए। आपको जस्ट एक गांठ बांधना है और कुछ नहीं करना है, बहुत ही सिंपल है। हेयर बैंड में भी जैसे कहा था, दिखाया था पहले, आप हेयर बैंड में भी इसको इस तरह से रख सकते हैं। इसको बीच में लगा देखिए, इस तरह से आपका ये तैयार हो गया है। देखिए ये बन गया हमारा बहुत ही क्यूट सा एक crochet बो टाई। बहुत ही आसान है, बहुत ही सिंपल है, आप ज़रूर इसे ट्राई करना। और अगर आपने इसे ट्राई किया है तो अगर आप Instagram या फेसबुक में हैं और आपने इसे बनाया है तो प्लीज़ वहाँ भी मुझे टैग करना, मैं आपका देखना चाहूँगी। तो ये था आज का tutorial, उम्मीद है आपके लिए यूज़फुल रहा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिए। चैनल में नए आए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी, तब तक के लिए bye, thank you for watching.